हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल आसान राफो यू अश्टमी को माता महागोरी नवमी के दिन सिद्धिदात्री का पूजन करने के साथ ही कन्या पूजन और हवन भी किया जाता है नवरात्री कन्या पूजन और हवन के बाद ही नवरात्रे पूर्ण माने जाते हैं दोस्तो नवरात्री दुर्गा नोमी मार्च सिद्धिदात्री का पूजन 30 मार्च दिन गुरुवार को किया जाएगा। नोमी तिथी प्रारंब होगी 29 मार्च रात्री 9 बचकर 7 मिनट पर, नोमी तिथी का समापन 30 मार्च रात्री 11 बचकर 30 मिनट पर होगा। दोस्तो इस साल 22 मार्च से लेकर 30 मार्च तक के पूरे 9 दिन की नवरात्री है और 31 मार्च को 10 मी तिथी के दिन पारण होगा और 7 ही इस दिन दुर्गा प्रतिमा का विशर्जन भी किया जाएगा अविजीत मूरत होगा दोपहर 12 बचकर 7 मिनट से दोपहर 12 बचकर 55 मिनट अमरत कार मूरत होगा रात्री 8 बचकर 18 मिनट से रात्री 10 बचकर 5 मिनट तक ब्रम्म मूरत होगा सुबह 4 बचकर 49 मिनट से सुबह 5 बचकर 37 मिनट तक दोस्तो माता रानी की नौ दिनों तक शर्धा पूरक पूजा अर्चना करने के बाद बारी आती है कलस विशर्जन और देवी विशर्जन की बहुत से लोगों में ये दुईधा रहती है कि कलस विशर्जन कब करना चाहिए दोस्तो सास्त्रों के अनुसार नौरात्री पूर्ण होने के बाद ही कलस का विशर्जन किया जाता है यानि कलस और दुर्गा परतिमा का विशर्जन दसमी तिथी को करना चाहिए हालां की लोग अपने जगह की मानेताओं के अनुसार अर्ष्ट में नौमी के दिन भी कलस्विजर्दन करते हैं। अब जानते हैं नौमी पूजन के बारे में। दोस्तों नौ दिनों की नौ दिनों की नौ दिनों में आप मा के नौ रूपों की पूजा अर्चना करते हैं। नवरात्री के दिन मा सिद्यदात्री की पूजा अर्चना की जाती है। मा सिद्यदात्री भक्तों की मनोकामनाय पूरी करती हैं और उन्हें यस बल और धन भी प्रदान करती है। दोस्तो इस दिन प्रातेश नानकर मा की विद्वत पूजा कर उन्हें भोग लगाएं और कन्या पूजन वहवन आदी करें। नौमी के दिन पूजाय में मा को श्रिंगार का सामान लाल चुन्री और लाल सिंदूर जरूर अर्पित करें। माना जाता है कि इससे मा आपको अखंड सौबागे का वर्दान देती हैं। जै माता जी।